नमस्कार साथियों, welcome to CLASSAGAIN सबकी कक्षा। CLASSAGAIN सबकी कक्षा में आप सभी का स्वागत है। साथियों, भारत चंद्रयान थ्री के सक्सेसफुल लैंडिंग और aditya l one mission के सक्सेसफुल लॉन्च के बाद अब भारत के space agency isro gaganyaan mission को लॉन्च करने वाला है। तो आइए इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं भारत के एक और स्पेस मिशन के बारे में, Gaganyaan mission. Gaganyaan mission first test flight to start on October twenty first. इक्कीस अक्टूबर को gaganyaan का पहला टेस्ट फ्लाइट लॉन्च किया जाएगा। ये न्यूज़ जो है भारत के science and technology minister doctor Jitendra Singh ने अपने ट्वीट के माध्यम से हमें जानकारी दी। तो इन्होंने ट्वीट में कहा कि इसरो का जो ये gaganyaan टेस्ट व्हीकल है उसको लॉन्च किया जाएगा श्रीहरिकोटा से ऑन अक्टूबर ट्वेंटी फर्स्ट। इक्कीस अक्टूबर को श्रीहरिकोटा से gaganyaan टेस्ट व्हीकल लॉन्च किया जाएगा। तो ISRO is all set to start preliminary test flight to prepare for the launch of Gaganyaan and will carry out the first test later this month. The first, called the test vehicle development flight, will take place at Satish Dhawan Space Center in Sriharikota, Andhra Pradesh. तो उसी प्रकार से मिंट में भी ये खबर छपा है कि Jitendra Singh confirms date of first test flight which is October twenty first. उसी तरह से फर्स्ट पोस्ट की ये कटआउट है और फिर इंडिया टीवी के भी कटआउट कुछ इसी प्रकार से हमें न्यूज़ दे रहे हैं। तो अगर हम लोग सतीश धवन स्पेस सेंटर के लोकेशन की बात करें तो Satish Dhawan space centre Pulicat lake, जो कि आंध्र प्रदेश में आंध्र प्रदेश में जो लोकेटेड है पुलिकट लेक, इसी पुलिकट लेक में एक आइलैंड है और इसी आइलैंड के ऊपर सतीश धवन स्पेस सेंटर लोकेटेड है। तो इस gaganyaan mission की हम लोग बात करें तो इस gaganyaan mission में एक क्रू मॉड्यूल होगा जिसमें कि एस्ट्रोनॉट के बैठने के लिए जगह होंगे और फिर सर एक सर्विस मॉड्यूल होगा जिसमें कि it does on orbit servicing, ये ऑर्बिट सर्विसिंग में मदद करेगा करेगा। तो ऑर्बिटल मॉड्यूल में तीन एस्ट्रोनॉट्स सात दिन तक रह सकेंगे। तो साथियों, भारत के जो science and technology minister Jitendra Singh हैं उन्होंने बताया कि टेस्ट में क्रू मॉड्यूल को आउटर स्पेस में लॉन्च करना, पृथ्वी पर वापस लाना और बंगाल की खाड़ी में टचडाउन के बाद इसे रिकवर करना शामिल है। क्रू मॉड्यूल gaganyaan mission के दौरान अंतरिक्ष यात्रियों को स्पेस में ले जाएगी।
और क्रू मॉड्यूल को रिकवर करने के लिए नेवी ने मॉक ऑपरेशन शुरू कर दिए हैं। तो क्रू मॉड्यूल के अलावा T V D one crew escape system की भी जांच करेगा। मिशन के दौरान कोई परेशानी आती है तो रॉकेट में मौजूद एस्ट्रोनॉट कैसे पृथ्वी पर सुरक्षित रूप से आ सकेंगे, इसकी भी टेस्टिंग होगी। तो इस चीज़ के लिए जो है harbour trials of ISRO's Gaganyaan crew module recovery commenced. तो जो ये हार्बर ट्रायल्स हैं इसरो का gaganyaan mission के लिए, तो इंडियन नेवी जो कि इसमें इस ऑपरेशन में इन्वॉल्व है, तो इंडियन नेवी जो है इस क्रू मॉड्यूल को रिकवर करने के लिए नेवी ने मॉक ऑपरेशन भी शुरू कर दिया था और ये मॉक ऑपरेशन अब कंप्लीट हो चुका है। तो ये इसरो के ट्विटर हैंडल से हमें ये जानकारी प्राप्त होती है कि preparation for the flight test vehicle abort mission which demonstrates the performance of crew escape system are underway. तो अगर हम लोग कुछ की टेक्नोलॉजी एलिमेंट्स की बात करें जो कि इस स्पेस मिशन में इन्वॉल्व होने वाला है, उसमें एक क्रू एस्केप सिस्टम होगा, फिर ऑर्बिटल मॉड्यूल होगा, इंटीग्रेशन एंड प्रिपरेशन फैसिलिटीज़ भी शामिल किया गया था, और फिर astronaut training and space suit involve हैं, और फिर deep space network, mission control, recovery system, recovery logistics, crew module simulator और crew safety at launch pad. तो ये सब कुछ की टेक्नोलॉजी एलिमेंट्स हैं जो कि इस मिशन में इन्वॉल्व हुए हैं। तो अब सवाल ये उठता है कि ये जो gaganyaan mission है, ये gaganyaan mission है क्या? gaganyaan में तीन दिन के मिशन के लिए तीन सदस्यों के लिए एक दल को चार सौ किलोमीटर ऊपर पृथ्वी की कक्षा में भेजा जाएगा। तो to launch a crew member of three members into an orbit of four hundred kilometres above earth surface for a three day mission. और फिर इसके बाद क्रू मॉड्यूल को सुरक्षित रूप से समंदर में लैंड कराया जाएगा और अगर भारत अपने मिशन में कामयाब रहता है तो ऐसा करने वाला भारत चौथा देश बन जाएगा। तो India will be the fourth country in the world to do such mission after China, U S A
और रशिया। तो बारह अप्रैल उन्नीस सौ इकसठ को सोवियत रूस के यूरी गागरिन एक सौ आठ मिनट तक स्पेस में रहे थे और पाँच मई उन्नीस सौ इकसठ को अमेरिका के एलन शेफर्ड पंद्रह मिनट स्पेस में रहे थे और पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार तीन को चीन के यांग लिवेड इक्कीस घंटे स्पेस में रहे थे। और अब भारत की बारी है और अगर भारत इस मिशन में कामयाब कामयाब रहा तो ऐसा करने वाला दुनिया का चौथा देश बन जाएगा। इस मिशन की अगर हम लोग बात करें तो इस मिशन में लगभग दस हज़ार करोड़ का खर्च आने वाला है। तो कैबिनेट ने दस हज़ार करोड़ gaganyaan human space mission के लिए अप्रूव किया था दिसंबर दो हज़ार अठारह में। जब दो हज़ार अठारह में पी एम मोदी ने जब स्वतंत्रता दिवस सन में gaganyaan mission की घोषणा की थी तो उस समय ये बताया गया था कि दो हज़ार बाईस तक इस मिशन को पूरा करने का लक्ष्य रखा गया था, लेकिन कोविड आने के वजह से इसमें देरी हुई और अब दो हज़ार चौबीस के अंत या दो हज़ार पच्चीस की शुरुआत तक इसे पूरा करने की संभावना है। एम थ्री रॉकेट है और इसी एम थ्री रॉकेट को रिकन्फिगर करके एस्ट्रोनॉट्स को स्पेस में भेजा जाएगा, जिसमें कि ये टॉप में क्रू एस्केप सिस्टम लगा हुआ है। तो ये क्रू एस्केप सिस्टम है और ये ऑर्बिटल मॉड्यूल है और इधर में क्रायोजेनिक स्टेज है, फिर ये लिक्विड स्टेज है और ये सॉलिड प्रोपल्सन है। तो भारत के सबसे शक्तिशाली L V M three launch vehicle को इस मिशन के लिए रिकॉन्फ़िगर किया गया है और ये तीन स्टेज वाला रॉकेट है और इस वर्जन को H L V M three नाम दिया गया है। तो H L V M three orbital module को चार सौ किलोमीटर की पृथ्वी की निचली कक्षा में लॉन्च करने में सक्षम होगा। तो ये जो H L V M three है, ये ऑर्बिटल मॉड्यूल, ये वाला जो ऑर्बिटल मॉड्यूल है, ये ऑर्बिटल मॉड्यूल पृथ्वी के चार सौ किलोमीटर की कक्षा में लॉन्च करने में सक्षम है। और फिर ये ऑर्बिटल मॉड्यूल एस्ट्रोनॉट्स को लेकर पृथ्वी का चक्कर लगाएगा, पृथ्वी के चारों तरफ ये चक्कर लगाएगा ऑर्बिटल मॉड्यूल, जिसमें कि ये दो हिस्सा है। एक क्रू मॉड्यूल है, इसमें क्रू के लिए पृथ्वी जैसा रहने योग्य वातावरण बनाया गया है, आर्टिफिशियल वातावरण बनाया गया है। और फिर दूसरा है सर्विस मॉड्यूल, और इस सर्विस मॉड्यूल में जो कि ये नीचे वाला हिस्सा है, ये सर्विस मॉड्यूल है, ये वाला क्रू मॉड्यूल है। तो सर्विस मॉड्यूल में जो है कक्षा में रहते हुए क्रू मॉड्यूल को जरूरी सहायता देगा और इसमें thermal system, propulsion system, power system और एवियोनिक सिस्टम लगा हुआ होगा।
तो astronauts will be able to see India from space every twenty four hour. जब एस्ट्रोनॉट्स स्पेस में चले जाएंगे, मतलब कि पृथ्वी का चक्कर जब ये लगाएगा तो पृथ्वी का चक्कर जो है astronauts will be able to see India from space every twenty four hour. हर चौबीस घंटे में जो है एस्ट्रोनॉट्स इंडिया को, मतलब कि the astronauts will be able to see India from space every twenty four hours while they conduct experiments on microgravity. Microgravity के ऊपर जब वो एक्सपेरिमेंट्स कर रहा होगा तो चौबीसों घंटा भारत के ऊपर नज़र रख सकता है। और gaganyaan कैप्सूल जो है ये रोटेट करेगा अराउंड the अर्थ, अर्थ के अराउंड जो है ये रोटेट करेगा एवरी नाइन्टी मिनट्स। तो हर डेढ़ घंटे में ये एक चक्कर लगाएगा। And astronauts will be able to witness sunrise and sunset. ये सनराइज और सनसेट जो है एस्ट्रोनॉट्स देख पाएगा। और जो स्पेसक्राफ्ट है will have a spacecraft को जो है इनको रिटर्न करने के लिए, मतलब कि वापस पृथ्वी पर लाने के लिए capsule will take thirty six hours. इस कैप्सूल को जो है छत्तीस घंटे का समय लगेगा इन्हें वापस आने में, और ये लैंड करेगा in the Arabian Sea. Arabian Sea में ये आकर के इनकी लैंडिंग होगी, just off the coast of Gujarat. तो इसरो अपने पहले human space flight mission Gaganyaan के तहत साल के आखिर में दो शुरुआती अंतरिक्ष मिशन भेजेगा और इसमें एक मिशन पूरी तरह से मानव रहित होगा और दूसरे मिशन में व्योम मित्र नाम की एक महिला रोबोट भेजी जाएगी। तो ये व्योम मित्र रोबोट है। तो ये व्योम मित्र रोबोट को जो है इसी gaganyaan mission में, जो कि हमारा दूसरा मिशन होगा, तो उसमें इस व्योम मित्र रोबोट को भेजा जाएगा। और जो पहला मिशन जो कि अभी लॉन्च किया जाएगा वो एक अनमैन्ड मिशन होगा। और शुरुआती मिशन का मकसद यह तय करना है कि gaganyaan रॉकेट जिस मार्ग से जाए उसी मार्ग से सुरक्षित भी लौट जाए, यानी इसके कामयाब होने के बाद ही दो हज़ार चौबीस में इंसानों को अंतरिक्ष में भेजा जाएगा। अगर ये दो मिशन कामयाब होता है तो इन दोनों मिशन के कामयाब होने के बाद ही जो है ह्यूमन स्पेस मिशन, जो कि तीसरा मिशन होने वाला है, तो तीसरे मिशन की जो स्पेस फ्लाइट में दो इंसानों को भेजा जा सकेगा। ये लोग सात दिन तक अंतरिक्ष में रहेंगे और मिशन के लिए भारतीय वायुसेना के चार पायलट्स को रूस भेजकर स्पेस ट्रेनिंग दी गई है।
और इसकी ट्रेनिंग भारत में भी हो रही है। तो Chalakkara to be ISRO's astronaut training hub, जो कि छह जनवरी दो हज़ार बीस का ये न्यूज़ है। तो Chalakkara will be the single stop consolidating infrastructure and activities related to space travellers. और करंटली जो है human space flight programme work in split across various centres, जैसे कि Vikram Sarabhai space centre in Thiruvananthapuram Kerala and U R Rao satellite centre in Bangalore. तो अभी ये अलग अलग जगह हो रहा था। तो अब चालक्कर जो कि कर्नाटका में है, चालक्कर नाम के जगह को कर्नाटका का जो चित्रदुर्ग डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे इस चालक्कर नाम के जगह को डेवलप किया जा रहा है। Will also host work related to crew and service module of the space flight that carries the astronaut. और अगर हम लोग देखें तो स्पेस में जाने वाले इन एस्ट्रोनॉट्स को जो है गगननॉट्स कहा जाएगा। और भारतीय वायुसेना के चार पायलट्स को सेलेक्ट कर लिया गया है और इन्हें ट्रेनिंग भी दी जा रही है। इनमें से एक ग्रुप कैप्टन है और बाकी तीन विंग कमांडर हैं। तो Gaganyaan four astronaut elects return from Russia, India training to begin. तो भारत में अभी ये ट्रेनिंग हो रही है इनकी और लगभग अब ये ट्रेनिंग खत्म होने वाला है। तो अगले साल जो है अनमैंड और मैंड मिशन जो है लॉन्च करने की योजना भारत सरकार की है। तो gaganyaan mission के तहत इसरो ने अगले साल की शुरुआत में gaganyaan mission का पहला अनमैंड मिशन प्लान किया है और अनमैंड मिशन के सफल होने के बाद जो है मैंड मिशन होगा जिसमें इंसान भी स्पेस में जाएंगे। तो इससे पहले इसरो ने gaganyaan mission के लिए ड्रैग पैराशूट का भी सफल परीक्षण आठ से दस अगस्त के बीच जो है चंडीगढ़ में किया था और ये पैराशूट एस्ट्रोनॉट्स के सेफ लैंडिंग में मदद करेगा। फिर ये ये क्रू मॉड्यूल की स्पीड को कम करेगा और साथ में उसे स्थिर भी रखेगा। तो इसके लिए एस्ट्रोनॉट्स की लैंडिंग जैसी कंडीशन टेस्टिंग के दौरान क्रिएट की गई थी। तो कुल मिलाकर के इसरो हर तरह से इन एस्ट्रोनॉट्स के लिए तैयार हो रही है और ये gaganyaan mission के लिए, ह्यूमन मिशन के लिए जो है तैयार हो रही है। तो आई सी एम आर का नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूट्रिशन ने ये जानकारी दी है कि our scientists are designing diets for astronauts of ISRO's Gaganyaan for training, pre flight and flight. तो also also their energy and nutritional requirement requirement will be assessed in this period. तो इस पीरियड में जो है उनके एनर्जी और न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट को भी असेस किया जाएगा।